कभी आपको अपनी टांगें भी उठानी पड़ेंगी और क्या पता कभी कभार बिस्तर पे लेटना ही पड़ जाता है।
ऐसी कौन सी तुम मसाज करोगे जिसमें मुझे अपनी टांगें उठानी पड़ेगी? बिल्डिंग के ना ऊपर काम करो, नीचे काम मत करो।
अरे हाँ हाँ मैडम, आप जहाँ बोलोगे ना मैं तो वहाँ काम करने के लिए तैयार हूँ। और वैसे भी मुझे तो अगर आप एक्स्ट्रा पैसे दोगे तो शायद कुछ मैं और भी कर दूँ।
नहीं नहीं, अभी तुम बिल्डिंग के ऊपर ही काम करो बस।
हाँ हाँ कर तो रहा हूँ, आप ना बस शांति से बैठे रहिए। अगर आपको ना अपनी बॉडी के अंदर अच्छे से रिलैक्स चाहिए तो जैसा मैं बोलता हूँ सिर्फ वैसा वैसा करते जाइए। देखो कभी तो आपको अपने हाथ उठाने पड़ेंगे, कभी आपको अपनी टांगें भी उठानी पड़ेंगी और क्या पता कभी कभार बिस्तर पे लेटना ही पड़ जाता है।
अच्छा जी, ऐसी कौन सी तुम मसाज करोगे जिसमें मुझे अपनी टांगें उठानी पड़ेगी, हाथ उठाने पड़ेंगे और अपने आप को लिटाना पड़ेगा?
अरे मेम साहब, आपको पता नहीं है क्या, इतनी सारी मसाज बेडरूम में बहुत तरीके से होती है। अगर आप चाहती हो कि वो मसाज मैं आपको सिखा दूँ तो ठीक है, आप बस मुझे थोड़े एक्स्ट्रा पैसे दे देना, मैं आपको सब कुछ सिखा दूँगा।
नहीं नहीं, मुझे ना कुछ सीखना नहीं है, तुम सिर्फ मेरे को आराम दे दो। मेरे ना कंधे में बहुत दर्द है।
हाँ हाँ ठीक है ना। वैसे एक बात बताओ, जो हमारे साहब हैं वो आपकी मालिश नहीं करते क्या अच्छे से, जो आपने मुझे बुलाया है?
मालिश तो छोड़ो, वो तो कुछ और भी बहुत अच्छे से करते हो। अगर तुम लेना चाहते हो एक्सपीरियंस तो अपने मालिक से एक्सपीरियंस ले लेना। बताओ, एक्सपीरियंस लेना है क्या?
अरे नहीं नहीं, मालिक के साथ एक्सपीरियंस का हम क्या ही करेंगे। अगर आप चाहती हो कि आप मुझे एक्सपीरियंस दो तो हाँ शायद मैं एक्सपीरियंस ले भी लूँ।
नहीं नहीं, मेरे को कोई एक्सपीरियंस नहीं देना तुमको। तुम्हें ना सिर्फ मेरे को बस मसाज दो। काफ़ी टाइम से बहुत बॉडी दर्द कर रही है और तुम्हारे साहब भी घर पे नहीं है। जब वो होते हैं ना तो तुम्हें पता है मैं तुमको बुलाती भी नहीं। अब वो घर पे नहीं है तो मेरी बॉडी को मसाज कौन देगा और मुझे रिलैक्स कौन करेगा?
अरे मेम साहब मैं हूँ तो। अरे एक बात बताओ, इतना अच्छा मैं मसाज करता हूँ और मेरे होने के बावजूद भी आप साहब को याद कर रही हो। अरे साहब तो ऑफिस में गए हुए हैं ना, और देखो साहब तो शाम से पहले आने वाले हैं नहीं, तो मैं सोच रहा हूँ क्यों ना आज आपकी फुल बॉडी मसाज ही कर दूँ मैं।
तुम ज़्यादा ना मस्का मत लगाओ, अभी मेरी पीठ दबाओ, फिर मैं सोचूंगी आगे।
अरे मेम साहब, आपको पता नहीं है, इस शहर की ना आधी लड़कियों को मैंने फुल बॉडी मसाज दी है। किसी ने भी मुझे मना नहीं किया है। और हाँ मुझे ना एक्स्ट्रा पैसे भी दिए हैं। और अगर आप चाहती हो मैं आपकी भी इस बिल्डिंग को दोबारा अच्छे से रिपेयर कर दूँ तो ठीक है, बस ज़्यादा नहीं, मुझे पाँच हज़ार रुपये ऊपर दे देना मेरी मसाज की पेमेंट से।
चल ठीक है, देखते हैं तेरे सीमेंट में कितना दम है। बिल्डिंग रिपेयर हो पाती है या बह जाती है।
अरे देखो, वो सब तो ठीक है, पर हाँ मुझे एक बात बताओ, अगर ये बात साहब को पता चली तो आप क्या करोगे?
नहीं नहीं, तुम्हारे ना साहब को कोई नहीं बताएगा। ये बात ना सिर्फ तुम्हारे और मेरे बीच में ही रहेगी। अब तुम बताओ, तुम्हें बिल्डिंग रिपेयर करनी है या ऐसे ही जाना है?
अरे मेम साहब, आप इतनी जल्दी में क्यों? देखो, रिपेयरिंग के लिए बहुत सारा सामान भी चाहिए होता है, और मुझे तो लगता है ना आपके बेडरूम में शायद वो सामान होगा भी।
अच्छा, क्या क्या सामान चाहिए?
अरे इतनी भोली मत बनो, जैसे आपको कुछ पता ही ना हो। आपको तो पता है ना, जब हम बिल्डिंग रिपेयर करते हैं तो उसके लिए एक सामान भी चाहिए होता है, जिससे कि आगे हमारी बिल्डिंग में कोई दिक्कत नहीं आती है।
अच्छा, मेरे पास है ना सारा सामान है।
हम्म।
अब ना तुम फटाफट से मेरी बिल्डिंग रिपेयर कर दो।
हाँ तो यहाँ थोड़ी ना करूँगा मैं। आप एक काम तो करो, पहले प्यार से उठो और मुझे प्यार से अपने बेडरूम तक लेके जाओ, वहाँ मैं अच्छे से आपकी बिल्डिंग रिपेयर करूँगा। तो आप तैयार हो अपनी बिल्डिंग रिपेयर कराने के लिए?
हाँ, अब चले क्या बेडरूम में?
हाँ हाँ चलते हैं ना, पर ज़रा दो मिनट रुको तो। हाँ, वो देखो, आपको सामने एक छोटा सा फ़ोन दिखाई दे रहा है।
अरे ये फ़ोन किसका है?
ये फ़ोन ना मेरा है। और आपको क्या लगता है आपके साथ मैं वो सब करने के लिए आया था? नहीं नहीं, वो तो साहब से मेरी बहुत अच्छी दोस्ती है, इसलिए साहब ने मुझे बोला कि तू ना आकाश एक काम कर, घर पे जा और ये देख कि मेरे पीठ पीछे मेरे घर में होता क्या है। मैं रोज़ सुनता हूँ, मेरे ऑफिस जाने के बाद कभी कोई दूध वाला, कभी कोई न्यूज़पेपर वाला घर पे आ रहा है, और आज मैं मसाज वाला बन के आ गया। तब मुझे पता चला कि इस घर में चल क्या रहा है। और उस कॉल पे ना साहब लाइव बैठे हैं हमारे साथ वॉइस कॉल के ऊपर, और सब कुछ सुन भी रहे हैं।
अरे दूर हटो मुझसे, तुम्हारी इतनी हिम्मत।
अरे मेम साहब, अब जो होना था वो तो हो चुका है। और हाँ साहब, आप ना टेंशन मत लो, आराम से घर पे आना। क्या पता तब तक मेम साहब अपना बोरिया बिस्तरा लेके घर से जा चुकी हूँ। और हाँ मेम साहब, ताला लगा के जाना, बिना ताले के मत जाना। चलो अब मैं निकलता हूँ। आप साहब से अब प्यार से बात करो या कुछ भी करो, मेरा जो काम था हो चुका है। चलिए मेम साहब, अब मैं चलता हूँ।
यार, मुझसे तो कितनी बड़ी गलती हो गई है। मैं क्या करूँगी? सचिन प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। आज के बाद ये गलती कभी भी नहीं करूँगी। प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। मुझे डिवोर्स मत देना प्लीज़।